नमस्कार and welcome to my YouTube channel English for all. This is Manish Rai. आज प्रस्तुत है अंग्रेजी का क्वेश्चन पेपर। जी, अंग्रेजी का क्वेश्चन पेपर आज 21 फरवरी 2024 को, जी 21 फरवरी 2024 को हाई स्कूल के बच्चों की अंग्रेजी की परीक्षा हुई है और वही पेपर आज मैं हल कर रहा हूँ। आप बच्चों इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें और अपने उत्तरों का मिलान करें कि आपने कितना सही किया और कितना गलत किया। और ये क्वेश्चन का Set J है बच्चों, सेट कोई भी हो क्वेश्चन वही होते हैं, केवल उसका क्रम अदला बदला रहता है। जी, तो आज 21/2/2024 को जो अंग्रेजी का पेपर संपन्न हुआ है उसी का ये वीडियो है। आइए क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। बच्चों क्वेश्चन एक कहता है कि the porter heart twitters like a bird. जी, उसका जो दिल जो था ना वह पक्षी की तरह चहचहा रहा था। एक का डी हो जाएगा। क्वेश्चन दो कहता है कि the burns the koel's heart green garden. क्या हो जाएगा बच्चों? The green garden burns the koel's heart. Question number तीन कहता है he challenging the mountain, who is he in this line. इस लाइन में ही कौन है? तो पोर्टर है, अतः ए, तीन का ए होगा बच्चों। नंबर चार कहता है who wrote the poem Koel. Koel किसने लिखा है बच्चों? पूरन सिंह ने। किसने लिखा है? पूरन सिंह ने, तो वो हो जाएगा। नंबर पाँच कहता है the trees owned by a gives him shade in summer. बच्चों हो जाएगा कंटेंटेड मैन, मतलब संतुष्ट व्यक्ति। जी बच्चों हो जाएगा कंटेंटेड मैन, पाँच का ए हो जाएगा। छः कह रहा है कि द खाली स्थान has burned the wings of the koel. Koel के पंखों को किसने जलाया? फायर ऑफ लव ने, अतः छः का बी हो जाएगा। सात नंबर कह रहा है कि there only minds like yours can do no harm. यह किस कविता से लिया गया है बच्चों? तो यह लिया गया है गॉड मेड द कंट्री से। किससे लिया गया है? गॉड मेड द कंट्री से। सात का ए हो जाएगा। आठ कह रहा है कि Savarni and Rays are prominent works of Durga Prasad Panda. जी दुर्गा प्रसाद पांडा, आठ का सी हो जाएगा। नौ कह रहा है the roses are on fire which winds and waters catch is from Koel. जी बच्चों यह कोयल नामक कविता से यह पंक्ति ली गई है, अतः नौ का ए हो जाएगा। दस कह रहा है कि कह रहा है कि प्यूवी Poovin Sirippu is a collection of essays by Periyasamy Thooran. यह पेरियासामी थुरन की कलेक्शन ऑफ एसेज का नाम है पूविन सिप्पू, तो दस का ए हो जाएगा। ग्यारह कह रहा है कि I am restless where is my beloved. यह कहाँ से लिया गया बच्चों? कोयल नामक कविता से। कहाँ से लिया गया है? कोयल नामक कविता से। ग्यारह का ए होगा।
बारह कह रहा है कि the scared and offended nightingale is mute. जी बच्चों, the scared and offended nightingale is mute, बारह का बी होगा। बच्चों मैं समझाने की कोशिश नहीं कर रहा हूँ, केवल आपको आंसर बता रहा हूँ ताकि बीस बाईस मिनट में वीडियो समाप्त हो जाए। जी, और मैं फिर से कह रहा हूँ कि आज इक्कीस तारीख को, इक्कीस फरवरी को वर्ग दस की परीक्षा संपन्न हुई है, उसी परीक्षा का यह अंग्रेजी पेपर है। तेरह कह रहे हैं the daughter always tries to follow her mother's advice, mother's advice, तेरह का बी होगा। चौदह कह रहा है the girlfriends had not rubbed off on the narrator in love defiled. बच्चों गुडनेस क्या हो जाएगा? गुडनेस, चौदह का ए हो जाएगा। पंद्रह कह रहा है कि Munni blamed Halku for the destruction of the crop, crop की बर्बादी के लिए मुन्नी ने हल्कू को ब्लेम किया, अतः पंद्रह का बी होगा। सोलह कह रहा है कि the lawyer considered both capital punishment and life imprisonment immoral. जी बच्चों सोलह का डी होगा, इमोरल। सत्रह कह रहा है the flower pots looked like hats. जी बच्चों the flower pots looked like hats, सत्रह का बच्चों ए होगा। अठारह कह रहा है कि there was to look after sun and moon, there was nobody, there was nobody बच्चों, anybody, sorry, there was nobody, ये सी करेंगे, there was nobody to look after sun and moon, अठारह का सी होगा। उन्नीस कह रहा है the rich man died before he could fill the eighth pot, यानी आठवीं घड़े को भरने से पहले ही धनी व्यक्ति की मौत हो गई, उन्नीस का ए हो जाएगा। बीस कह रहा है कि Vidyapati's poem usually deal with Radha's love, बीस का डी हो जाएगा। इक्कीस कह रहा है the porter is challenging the mountains, porter किसको चुनौती दे रहा है? माउंटेन्स को, इक्कीस का बी होगा। बाईस कह रहा है Durga Prasad Panda is primarily a linguist, बच्चों लिंग्विस्ट हैं, भाषाविद हैं, बाईस का ए हो जाएगा। तेईस कह रहा है Walter de la Mare creates an atmosphere of mystery in his poems, तेईस का डी होगा। चौबीस कह रहा है कि when touched it makes a squeaky noise, यह कहाँ से लिया गया? पॉलिथीन बैग से। कहाँ से लिया गया? पॉलिथीन बैग से। पच्चीस कह रहा है कि films today are a significant part of creative expression. जी बच्चों पच्चीस का बी होगा, पच्चीस का बी होगा। छब्बीस कह रहा है it is shameful to know that the Buddhist monks are beaten up, छब्बीस का ए होगा। सत्ताईस कह रहा है the old woman is never ashamed of being the daughter of black American slaves, सत्ताईस का ए होगा। अट्ठाईस कह रहा the Greek invaders were followed by Saks and Huns. जी बच्चों सक्स एंड हुन्स, अट्ठाईस का बी होगा।
उनतीस कह रहा है John Laxau is the writer of Me and the Ecology Bit, उनतीस का ए होगा। तीस कह रहा है कि Mahadevi Verma sometimes puts Gillu in an envelope, ji in an envelope, कभी कभी वह गिल्लू को इन्वेलप में रख देती थी। तीस का सी होगा। इकतीस कह रहा है कि while Martha told her stories the children used to stare at her with ease, with ease बड़ी आराम से देखते थे। इकतीस का ए हो जाएगा। बत्तीस कह रहा है Jim's dog had dug up Miss Green's garden, जी बच्चों बत्तीस का सी गार्डन होगा। तैंतीस कह रहा है कि is the main character in January night, जो पूस की रात कहानी है ना उसका मेन कैरेक्टर कौन है, हल्कू है, तो बच्चों तैंतीस का बी हो जाएगा। चौंतीस कह रहा है allergy causes a violent reaction, जी बच्चों violent reaction against normally harmless substance in our environment, चौंतीस का सी होगा। पैंतीस कह रहा है चेकोव रोट प्लेज, चेकोव ने कितने प्ले लिखे हैं बच्चों, सत्रह, कितने लिखे हैं, सत्रह। छत्तीस कह रहा है मिस्टर जे Jesler shop was like entering a church, जिस प्रकार से चर्च में प्रवेश करते हैं ना उसी प्रकार से इनके दुकान में भी लोग प्रवेश करते थे, अतः छत्तीस का डी होगा। सैंतीस कह रहा है कि स्पिरिट ऑफ अंडरलाइंग यूनिटी होगा बच्चों, is a remarkable feature of Indian culture, सैंतीस का ए होगा। अड़तीस कह रहा है is something which people hardly pay any attention to, ecology होगा। क्या होगा बच्चों, ecology, ecology is something which people hardly pay attention to, अड़तीस का बच्चों डी हो जाएगा। उनतालीस कह रहा है कि the corn merchant was unable to handle the pace of life, जी बच्चों पेस हो जाएगा, ये पहले चैप्टर से ही लिया गया है, उनतालीस का डी होगा। चालीस कह रहा है कि Jim drove his motor bike round and round the backyard all summer, चालीस का बच्चों बी हो जाएगा, और इसके लिए आप देख सकते हैं me and the ecology bit नामक चैप्टर। इकतालीस कह रहा है कि Akulya's grandmother wanted the people to rejoice instead of fighting, यानी लड़ाई करने से अच्छा है लोगों को आनंद लेने के लिए कह रही थी। इकतालीस का क्या हो जाएगा, डी, रिजॉइस। बयालीस कह रहा है कि Mahadevi Verma was injured in a motor car accident, जी बच्चों महादेवी वर्मा जो थी ना मोटर गाड़ी की दुर्घटना में घायल हो गई थी, बयालीस का सी होगा। मोटर बाइक एक्सीडेंट, सॉरी यहाँ पे सी नहीं करिए बच्चों, डी कर दीजिए। Mahadevi Verma was injured in a motor bike accident, sorry motor car accident है बच्चों, तो यहाँ पे आप सॉरी गलती मुझसे ही हो रही है, सी ही करेंगे कार एक्सीडेंट, जी सी करेंगे कार एक्सीडेंट। चौवालीस है Gillu had discovered a new method to tackle the summer heat, summer heat से बचने की उसने एक नई उपाय सोच ली थी, तैंतालीस का बी हो जाएगा। चौवालीस कह रहा है कि film production in India according to सत्यरी Satyajit Ray is qualitative होगा नहीं, हार्डली ये होगा नहीं बच्चों, यहाँ पे क्वांटिटेटिव भी सही लग रहा है, इज ऑफ लो क्वालिटी ये भी सही लग रहा है, दोनों मेरे हिसाब से सही लग रहा है, ठीक है बच्चों, दोनों सही है यहाँ पे, लेकिन जवाब तो एक ही देना है ना, तो आप यहाँ पे क्वांटिटेटिव ऑफ लो क्वालिटी कर सकते हैं, चौवालीस का डी हो जाएगा। पैंतालीस कह रहा है कि the Indian society has the capacity of readjustment. जी बच्चों पैंतालीस का बी करेंगे रीएडजस्टमेंट। छियालीस कह रहा है कि the hero in the movie as described in the pace for living took off his hat when he came indoors. छियालीस का डी होगा और इसके लिए द पेस ऑफ लिविंग देख सकते हैं आप। सैंतालीस कह रहा है a man according to Alexander Pope is said to be blessed when he has no anxiety. जब उसको चिंता ना हो, कोई फिक्र ना हो, वही आदमी क्या है, ब्लेस्ड है। तो सैंतालीस का क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। अड़तालीस कह रहा है Radha is growing thinner thinner than a crescent moon. अड़तालीस का सी होगा। उनचास कह रहे the daughter had worked hard to, लड़की ने बहुत मेहनत किया, क्या करने के लिए, फुलफिल हर ड्रीम, अपने सपनों को पूरा करने के लिए। उनचास का डी हो जाएगा। पचास कह रहा है खाली स्थान are capable of producing allergy, allergens होगा, allergens are capable of producing allergy. पचास का बच्चों सी होगा। इक्यावन कह रहा है कि Jabra gave a loud bark and ran towards the field. जी तो इक्यावन का ए होगा। बावन नंबर कह रहा है doctor Rana S P Singh has written a number of articles on health care. जी बच्चों बावन का सी हो जाएगा। तिरपन कह रहा है कि the old banker had given the party fifteen years ago. कितने साल पहले पार्टी दी थी, पंद्रह साल पहले। तिरपन का ए हो जाएगा। चौदह है mister Gessler was a shoe maker, बच्चों जर्मन शू मेकर, जी was a German shoe maker settled in London. चौवन का डी हो जाएगा। पचपन कह रहा है कि the of Burmese people was indeed pathetic. तो बच्चों यहाँ पे कंडीशन होगा, the condition of the Burmese people was indeed pathetic. पचपन का ए होगा। छप्पन कह रहा है कि the crows were engaged in poking their beaks at the flower pots. Flower pots पे चोंच मार रहे थे, छप्पन का बी होगा। संतावन कह रहा है कि are handicapped in finding a living for themselves, slow thinkers. कौन बच्चों, स्लो थिंकर्स। और ये पहले चैप्टर से क्वेश्चन लिया गया है, संतावन का ए होगा। अंठावन कह रहा है instead of driving a car Jim advises mister Johnson to walk to the to the post office. यानी कार से जाने के बजाय आप पैदल ही चले जाओ, जिम ने कहा। अंठावन का बी हो जाएगा। उनसठ कह रहा है कि university had conferred an honorary doctorate on Satyajit Ray. किस विश्वविद्यालय ने सत्यजीत रे को डॉक्टरेट की उपाधि दी बच्चों, ऑक्सफोर्ड ने। उनसठ का बी हो जाएगा। साठ कह रहा है Aung San Suu Kyi got the Nobel Peace Prize on the International Human Rights Day. Ji international human rights day के दिन ही उनके पुत्र ने इस प्राइज को एक्सेप्ट किया, रिसीव किया था, तो सिक्सटी का ए होगा।
61 अब ग्रामर हिस्से में आइए बच्चों, Atul agreed to my suggestions, इकसठ का बी करेंगे। बासठ the principal is known to me, known के बाद हमेशा क्या करेंगे? टू, तो बासठ का सी होगा। तिरसठ कह रहा है कि my house is road, without होगा नहीं, अमोंग होगा नहीं, एट अक्रॉस, अक्रॉस कर दीजिए, मेरा घर जो है ना सड़क के उस पार है, अक्रॉस द रोड, तिरसठ का ए हो जाएगा। चौसठ कह रहा है the teacher shouted at the top of her voice, शिक्षिका जो थी ना गला फाड़ फाड़ के चिल्लाई, तो at the top of her voice होता है, चौसठ का डी हो जाएगा। पैंसठ कह रहा है she saved me from falling down, उसने मुझको गिरने से क्या कर लिया, रोक लिया, बचा लिया, तो फ्रॉम करेंगे, पैंसठ का ए होगा। सिक्सटी सिक्स कह रहा है the guest were invited to lunch, invite के बाद हमेशा टू करते हैं बच्चों, तो छियासठ का डी हो जाएगा। सड़सठ कह रहा है most people are afraid of ghosts, अधिकांश लोग भूत से डरते हैं, तो अफ्रेड के बाद क्या आता है, ऑफ आता है, सड़सठ का सी। अड़सठ कह रहा है choose the correct antonym of notorious, आपको नोटोरियस का उल्टा बताना, नोटोरियस का मतलब कुख्यात होता है, तो फेमस का मतलब होता है विख्यात, अड़सठ का ए होगा। उनहत्तर कह रहा है choose the correct antonym of modern, modern का सही एंटोनिम उल्टा बताइए, तो क्या हो जाएगा, एंशिएंट, मॉडर्न का मतलब पुराना, एंशिएंट मतलब आधुनिक नया, तो उनहत्तर का बी हो जाएगा। सेवेंटी कह रहा है कि choose the correct synonym of ask, ask का उल्टा बता, सॉरी पर्यायवाची बताइए, आस्क मतलब पूछना होता है, तो उसका पर्यायवाची बताइए, क्वेरी हो जाएगा, क्या हो जाएगा, क्वेरी हो जाएगा। इकहत्तर कह रहा है choose the correct synonym of possibility, possibility का मतलब संभावना होता है, अवसर होता है, तो उसका सिनोनिम पर्यायवाची क्या होगा, चांस हो जाएगा, इकहत्तर का बी हो जाएगा। बहत्तर कह रहा है एक्टिव वॉइस बताना है बच्चों कि I was given the gift by Uma, Uma के द्वारा मुझे एक उपहार दिया गया, तो ये Uma gave me this gift हो जाएगा, Uma gave me this gift, बहत्तर का डी हो जाएगा। तिहत्तर कह रहा है कि the environment has to be saved, saved by people, इसका हमें बताना है बच्चों एक्टिव, तो उसका हो जाएगा कि people have to save the environment, ji people have to save the environment. चौहत्तर नंबर देखिए, a surgeon should see him, एक सर्जन उनको देखेंगे, इसका पैसिव बताना है, तो हो जाएगा he should be seen by a surgeon, जी चौहत्तर का ए हो जाएगा, he should be seen by a surgeon, चौहत्तर का ए। पचहत्तर कह रहा है कि when do you drink coffee, ये कॉफ़ी वाला है कि आप कॉफ़ी कब पीते हैं, इसका वॉइस बताना है, ये हो जाएगा when is coffee drink drank drunk by you, पचहत्तर का बी हो जाएगा, पचहत्तर का बच्चों बी हो जाएगा। छिहत्तर कह रहा है कि chicken is to be eaten by Suchi, तो ये हो जाएगा Suchi is to eat chicken, ये हो जाएगा सी हो जाएगा बच्चों।
सतहत्तर कह रहा है कि Sinha likes his subordinates to flatter him. Sinha चाहते हैं कि उनके जो नीचे, निचले कर्मचारी हैं ना, उनकी चापलूसी करें। तो इसका पैसे बताना है तो सी हो जाएगा, Sinha likes to be flattered by his subordinates, सतहत्तर का सी होगा। अठहत्तर कह रहा है, अब स्पीच पे आ जाइए, ये कह रहा है कि she exclaimed delighted it was a very beautiful voice. तो बच्चों इसका हो जाएगा direct she said what a beautiful voice. जी बच्चों, she said what a beautiful voice, तो अठहत्तर का ए हुआ। उन्यासी कह रहा है Suresh asked me if I had seen his keys, इसका बताना है डायरेक्ट, तो Suresh said to me have you seen my keys, Suresh said to me have you seen my keys, तो हो जाएगा Suresh asked me if I had seen his keys, सही है। उन्यासी का बच्चों बी हो जाएगा। अस्सी कह रहा है कि Asmita asked Kavita what she was doing there, तो बच्चों इसका डायरेक्ट बताना है, तो हो जाएगा कि Asmita said to Kavita what are you doing here, तो अस्सी का बी हो जाएगा। इक्यासी कह रहा है इनडायरेक्ट स्पीच बताना है, Ramesh said to me thank you, Ramesh ने मुझसे कहा धन्यवाद, तो ये होगा रमेश थैंक्ड मी, इक्यासी का ए हो जाएगा। बयासी कह रहा है बच्चों, इसका भी बताना indirect, Chhotu said to Vishal work hard, तो वर्क हार्ड उसने एडवाइस किया बच्चों, तो ये हो जाएगा डी हो जाएगा बयासी का, Chhotu advised Vishal to work hard, to work hard. तिरासी देखिए, तिरासी कह रहा है बताना indirect, he said to Binu are you tired, ji are you tired, इसका ये होगा he asked Binu whether he was, sorry whether she was tired, तिरासी का ये होगा। ये आस्क है होगा नहीं बच्चों, यहाँ पे चूंकि आर है तो यहाँ पे ईज चलेगा नहीं, ये सही होगा, तिरासी का बी सही होगा। चौरासी कह रहा है मैं दौड़ना जानती हूँ, ट्रांस बताना है, तो I know how to run, क्या हो जाएगा I know how to run, चौरासी का ए। पचासी कह रहा है कि रमेश जगदीश का भाई है, तो सिंपल सी बात है रमेश इज जगदीश ब्रदर, पचासी का डी। छियासी कह रहा है भारत में प्रजातंत्र है, तो there is democracy in India, छियासी का ए। सतासी कह रहा है कि see her knitting before I reached her house, यानी उनके घर मैं पहुंचा इससे पहले ही वो बुनना समाप्त कर चुकी थी, तो हैड कंप्लीटेड, सतासी का सी हो जाएगा, she had completed her knitting before I reached her house, सतासी का सी। अठासी कह रहा है Ramesh and Radha are good friends, तो बच्चों यहाँ पे क्या हो जाएगा are, Ramesh and Radha are good friends. Eighty nine कह रहा है कि सुमन नो द आंसर, तो यहाँ पर जो ought to, Suman ought to know the answer, Suman को उत्तर जानना चाहिए। नब्बे कह रहा है lots of fruits needed for the function, function के लिए बहुत फल चाहिए, तो क्या हो जाएगा are, lots of fruits are needed for the function.
इक्यानवे करा each of the poor student, बच्चों पुअर स्टूडेंट ना देखिए, ईच देखिए, ईच के आने से क्रिया सिंगुलर होगी, हैज बीन होगा। Each of the poor students has been given a dress, इक्यानवे का बी। बानवे कह रहा है oil and water don't mix, oil and water don't mix, बानवे का ए होगा। तिरानवे कह रहा है the rest of the student, जब भी रेस्ट हो ना तो क्रिया इसके हिसाब से कीजिए, the rest of the students is absent, तो तिरासी का इज हो जाएगा। चौरानवे ये स्पेलिंग करेक्शन है, यहाँ पे चार दिए हुए हैं, ये वो सही है, तो कंसर्ट ये सही है, चौरानवे का ये सही है कंसर्ट। पंचानवे बच्चों सस्पिशन है ना, तो सस्पिशन का S U S P I ये सही है, पंचानवे का बी सही है। छियानवे है नरिशमेंट, तो इसका सी सही है, नरिशमेंट छियानवे का सी सही है। संतानवे अबेंडेंट, जी अबंडेंट ये डी सही है। अंठानवे जो कह रहा है ना ये डिस्पाइज है, डिस्पाइज का ये सी सही है। निन्यानवे होर्स है, कर्कस जिसको बोलते हो आप, जो अच्छा नहीं लगता है, ये सही है, निन्यानवे का डी सही है। और हंड्रेड अंतिम क्वेश्चन इमोरलिटी है, इसका ये सही होगा बच्चों, इमोर्टलिटी है, ये सही होगा। तो ये सौ प्रश्न थे, मैंने यथासंभव सही सही हल करने की कोशिश की है। आप अपने उत्तर से मिलान करें और स्वयं पता लगाएं कि आपने कितना सही किया और कितना गलत किया। अगर वीडियो पसंद आए तो अपने मित्रों से शेयर भी करें, अपने सलाह भी दें, अपने सुझाव भी दें, चैनल को सब्सक्राइब भी करें। और आ, मैं ये भी उम्मीद करता हूँ कि आप परीक्षा में बेहतर किए होंगे और आप हाई स्कूल की परीक्षा अच्छे अंकों से पास करेंगे। इसी उम्मीद के साथ आज की वीडियो समाप्त होती है। समाप्त करने से पहले मेरे साथ बोलें जय हिंद।